हेलो यूट्यूप फैमले गूड मॉर्निंग चलो चलते हैं आज की दिन चरिया में वेलकम टू माई चैनल मैं खड़ी हो चुकी हूँ और क्रेक्ट पांच बजे खड़ी होती हूँ मैं डेली की डेली और पांच बजे घर से बाहर का वी हो ऐसा है मला दीरे दीरे करके मला जो जो दिन आगे सर्दियों के आते जाएंगे रात हो दिखाई दीर ने लग जाएगी और मैंने चैती हूँ कोली मैंने सिला दी हैं और पहली बार की चाय को मैंने बना लिया है मेरा चेश्टा बाबू सो रहा है और उसके बाद में देखे पानी टाइम के उपर आ जाता है और इस टाइम के उपर सबने चाई पी ली है और अब मैं दिकाते हूं करेले की कितने लग गए हैं उस टाइम पर जो तोड़े थे वो उसकी सबजी घर पर नहीं बनी है और आज गुन्नों कहलेए कि ममा करेले की सबजी बढ़ाने है तो करेले आज तोड़ने पड़ेंगे छोटे-छोटे हैं ज्यादा बड़े नहीं है लेकिन यह है कि हाँ काम चल जाएगा एक ताइम के ऊपर मालए एक दिन का वाल्टी डलती है जितने भी और उसके अंदर पूरा साफ हो जाता है कभी दो में भी हो जाता है कभी मला आदी ओर डल जाती है बस इतने में साफ हो जाता है ज्यादा नहीं डलता है और उसके बाद में बिल्ली का बच्चा मला आज अभी तक नहीं दिखाई दिया है एक बर बस घर से भार जाता हुआ दिखता है उसके बाद में नहीं दिखता है देखते हैं वो कितने देर में आता है हाँ कल था इस टाइम के उपर आज नहीं है चेश्टा और गुन्नों के दोनों सो रहे हैं क्योंकि गुन्नों के आज चुटी है जो सब्जेक्ट गुन्नों ले तब तक गुर्णों की चुट्टी चल रही है और देखी मेरी सफाई में गिट के आगे से खतम हो गई है और इस टाइम के पर मैं नहा चुकी हूँ और मैं आज मैं नहा पहले लिए हूँ सफाई मैंने कहीं पर भी सुरुवात नहीं किया ने उपर की है ने नीचे की है क्यों मैं मेरे इस्ट देवता की पूजा कर रही हूँ जो मैं मेरे इस्ट देवता सिवलिंग मैं सिवजी बगवान है और सिवलिंग को मैंने इसमें स्थापित कर रखा है गमले में क्योंकि कहते हैं कि मंदीर के अंदर सिवलिंग को स्थापित नहीं करना चाहिए तो मैंने मंद जी को नहयला देते हूं आकर चाहे को बना लिती हूं, चेश्टा पापुख छाइ पी रहे हैं, महान सब ने चाहे पी लिए, इसलिए दो दिक्रे इन में से भी चेष्टा बाबु एक लेकर चला जाता है क्योंकि एक मलों चेष्टा बाबु के अपने हाथ में देखियों कि थेली ले रखिये और तो वो रावल जी को देने के लिए चली जाती है रावल जी मतलब जो हमारे पडोस में मोसी रहती है उनक शैटी दे देती है मुलो आज वाली नहीं दिया अभी नहीं बनाया है खाना और देख trafficking सीडियों में सफाई करते वेरे निच्चे जाऊंगे अभी ऊपर की मैंने नहीं कियों को कि कई मने मयने नहीं कियों कि सेडियों में इसले लागारी है क्योंकि ड्लू बहुत तेज आ गई थी चेश्टा बाबु ने आज बैग ले रखा है नाया जो कि गुन्नों का है बच्पन का तो चेश्टा बाबु को ये बैग पसंद आ गया तो इसने बैड में से निकलवा लिया एक दिन पहले भी निकलवा आया था और आज भी निकलवा लिया इसके ओपर डोल बनी हो होंगी और देखे मां यहां पर जाड़ लगा रहे हैं चेश्टा बाबु यही पर चक्कर काट रहा है बैग को लेकर और उसके बाद में मेरे को बिल्ली का बच्चा अब नजर आया है क्योंकि वो गुन्नों के साथ में मस्ती कर रहा है माला वो अंदर है माला उसको खेलना अच्छा लगता है लेकिन माला गुन्नों के साथ में और चेश्टा बाबु के साथ में ज्यादा के रहता है मेरे साथ में तो सिरफ उसको खाना भूख लगती तब भी आता देखे मापको दिखाते हैं वो क्या कर रहा है वो गुन्नों के साथ में देखे चेर के उपर प्रेगनेंट नजरा रही है और उसने इसके साथ में खाना पीना सब को छोड़ दिया है देखिए ऐसे करके अच्छा लगता है बहुत प्यारा लगता है इसका नाम हमने चिम्मू रख रख है और यह नाम चेश्टा बाबु ने निकाला है लेकर आव इसको सब चिम्मू कहने लग गए हैं और देखिए गुन्नो के साथ में भी यह कह रहा है कि नोटबुक मेरे को देते हैं मेरे को ही खेलना है इसके साथ में और फिर काफी देर तक खेलते रहते हैं गुन्नो के साथ मे और चेस्टा बाबू आब आता है क्योंकि वो उस साइड में था बैक को लेकर खूम रहा था तो मैं इस साइड में आ गई थी तो वो देखती कि माक मुमी कहां पर गई तो आ जाता है देखे बैक को अब भी ले रखा इसने इसके उपर छोटी सी डोल बनी हुई है जिसके आखे भी मालब सुलाओगे बैक को तो सो जाती है खड़ा करोगे तो खड़ी मालब खुल जाती है ऐसे वाली आखे हैं इसकी और देखे काफी देर तक खेलते रते हैं फिर मैं अपनी सफाई करने लग जाती हूं वापिस और देखे मेरी सफाई हो गई है कम्पलीट निच्चे की उपर की नहीं होई है आभी निच्चे निच्चे की कम्पलीट होई है आब मैं बनाऊंगे खाना और खाना बनाने के बाद में के बाद में मैंने की उपर की सफाई मला जो आप मैं आपको दिखा रही हूँ यह मैं उपर की सफाई करने के बाद का दिखा रही हूँ देखे चेश्टा बापो ने फिर अपना सामान पहला दिया था और सफाई मैं बाद में दिखा रही हूँ मैं कहूं कि मैं ज़स्ट की ज और आप मैं दिखा रही हैं आपको उपर की मौला उपर की सफाई करने के बाद में फिर मैं आपको सारी की सारी सफाई दिखा रही है दीखिए उपर गिल्ला है नीचे सूख है तो मौला नीचे काफी दिर होगी थी सफाई किये हुए और चेश्टा बाबु नहाने के लिए पर पहले तो निच्छे बैठा था फिर यहां पर फिर उस चेश्टा बाबो का में अपर पर यह नहला देती हूं चेश्टा बाबोने घूंग इड़ी कर रlas की आज देखते हैं कितना क्या कुछ होता है लेकिन फिलाल तो प्लान है कि मुला कटिंग हो जाए सारी और सिलाही हो जाए लेकिन आ आगे का नहीं पता होता है तो फिलाल तो चेश्टा बाबू उसी की चुन्नी बना कर गूम रहा है और कहरे है कि दादा जी आ गए मुला कि लिए मैं कोसिस करूँगी कि यह सो जायत मेरा काम हो जाए और गवमता जी अपने चर रही है और देखे बेल भी मले इस साइड मोड दी थी तो भी च्छत के उपर चल रही है निच्चे नहीं चल रही है इसको भी देखते हैं एक दो दिन में निच्चे उता रहेंगे द ऐसे बनते हैं इसको कुछ भी नहीं पता है क्योंकि छोटी बच्ची है इसको अभी तक अच्छे से बोलना भी नहीं आता है इतने सारे कपड़ों के फिर मैंने प्रेस कर दी जो कि कल धोय थे मैं पहनने के तो इतने ही थे तीन दिन के लेकिन हां बड़े कपड़े ज्याद uda कि जस्ट नहीं बनती है मैं खुंझ गंटे पहले नमक लगाकर रखना पड़ता है उनको फिर जाकर इनकी सब्जी बनती है अँए इसने मैं इसलने को स्याम को तोड़र रही है मुझा शूबह कहा था लेकár तोड़रने का टाइम आया है स्याम को क्योंकि दिन में टाइम मैं चेष्टा बाबु नहीं सोया क्योंकि चेष्टा बाबु ने फीडिंग फीडिंग की सोया नहीं वो और मेरी सफाई मलब सिलाई का काम भी कुछ भी नहीं हुआ मैं यह कहूं कि इतना कर दिया कुछ भी नहीं किया देखिए दिन छिप चुका है और हम आपर करेले मैं आ गई हूं मलब उपर भी जादा नहीं निकलते हैं छोटे छोटे तीन ही निकलते हैं हाँ एक दिन का काम चल जाएगा सबजी का उसके बाद में मैं नीचे आकर मेरे पितरों की ज्योत करती हूं और उसके बाद में चेष्टा बाबु उनके साथ में थोड़ा वुद खेलते हूं मैं रात का काम टाइम हो जाता है और फिर मैं रात का खाना बनाती हैं ऐसे करके पूरा दिन अच्छे से पैंड़ हो गया एक लावली डे था जो कि मलब प्यार से आराम से गुजर गया जैसे हर दिन आराम से गुजरता रहे उसके बाद में करेलों को नमक लगा कामला वो छोटा चिम्मू है ये बड़ा चिम्मू है बस इतना ही फरक है इन दोनों में उसके बाद में दे देते हैं बाबाजी को खाना रात का ओके कर फिर मिलते हैं आज का एक लवली डे था बाई